बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और मस्त होंगे। Welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोग के लिए अपने किचन में लाई हूँ आलू मटर अंडे, जो बहुत से घरों में बहुत पसंद किए जाते हैं। अंडे तो वैसे भी सबको बहुत पसंद आते हैं, तो मैंने सोचा कि एक डिश बना के दिखाऊँ आपको जो आप अपने घर पे इजीली बना सकते हैं। तो चलिए चल के इसको बनाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आज हम अपने किचन में बनाने लगे हैं आलू मटर और अंडे। आप मेरे तरीके से बनाएंगे, ये बहुत ही मज़े के बनेंगे। इसकी हर चीज़ आपको घर पे आसानी से मिल जाएगी। अगर आपका दिल नहीं कर रहा कुछ भी बनाने को तो ये बनाएं, ये बहुत ही फटाफट रेसिपी बनती है। जो सबसे पहला हमने मेथड यूज़ करना है उसी से ही जी हमारे आलू अंडे में टेस्ट आएगा। तो हमने सबसे पहले ऐड कर देने हैं दो मीडियम साइज़ के कटे हुए स्लाइसेस में प्याज, छः अदद लहसुन, चार अदद मोटे कटे हुए टमाटर, दो अदद अदरक, चार अदद सब्ज़ मिर्च और जी ऐड कर देंगे एक कप पानी। अब आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपने इसको दम दे के 10 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि आपका जो ये मटेरियल है वो अच्छे से गल जाए। बाकी सब कुछ गल चुका है, रह गया है तो ये ढीठ सी अदरक। अदरक जो होती है ना बड़ी ढीठ किस्म की होती है, बड़ी मुश्किल से गलती है। तो इसके लिए क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। अब हमने इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच ज़ीरा। अब आपने इसके अंदर ऐसे ऐसे चम्मच हिलाते जाना है ताकि आपका जो ये मसाला है वो अच्छे से जी मिक्स हो जाए। ये सबसे इम्पोर्टेंट हिस्सा है आपके आलू मटर अंडे मज़ेदार बनाने का। अगर आपने इसको स्किप कर दिया तो वो टेस्ट नहीं आएगा जो मेरे खाने में आता है। हमने एक चम्मच ऑयल ऐड कर देना है। ज़्यादा डल गया मुझसे, लेकिन आपने एक चम्मच ही डालना है। फ्लेम को हाई करके आपने इसको अच्छे से जी भून लेना है। अब हमने क्या करना है, इस मसाले को जूसर मशीन के जग में डाल के इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए हम अपने मसाले को जूसर मशीन में डाल के इसको ग्राइंड करके फिर आते हैं वापस। ये देखिए हमने इसको जूसर जग में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, ये ऐसे हो गया है। अब हमने क्या करना है, इसमें ऐड कर देना है एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच सूखा धनिया, हस्ब जायका नमक मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच। आप अपने घर के हिसाब से नमक इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि किसी के घर में ज़्यादा खाया जाता है, किसी के घर में नॉर्मल खाया जाता है और किसी के घर में बहुत ही कम खाया जाता है। एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। अब आपने इसको अच्छे से मिक्स करके इसको हाई आंच पे पकाना है अच्छी तरह से। जब ये आपको लगेगा कि इस मसाले में से घी निकल आया है तो आपका जी मसाला हो जाएगा तैयार। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा कप ऑयल। मसाला जो है ना हमारा ऑलमोस्ट तैयार हो गया, आप देख रहे हैं हल्का हल्का सा ऑयल निकल रहा है। अब हमने क्या करना है, अब हमने इसमें ऐड कर देने हैं एक कप मटर। मटर जो है आप इसमें अगर बॉयल करके डालेंगे तो मटरों का ना टेस्ट नहीं आएगा, तो इसलिए हमने इसको क्या करना है, मटर ऐड करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे और 10 मिनट के बाद चेक करेंगे कि मटर हमारे गल चुके हैं या नहीं। तो फिर हम इसको दम पे दे देते हैं। तब तक हमारा जो मसाला है उसमें से ऑयल भी और भी निकल आएगा और मटर भी गल जाएंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आलू, गरम मसाला और अंडे। 10 मिनट बाद जी मटर हमारे बहुत अच्छे से गल गए हैं। अब मैंने लिए हैं चार अदद आलू, जिन्हें मैंने ऐसे बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे। आपने क्या करना है, इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और आपने कहना है कि ये बहुत ही मज़ेदार लग रहे हैं। आलू डालने के बाद आपने इसको पाँच मिनट के लिए दोबारा से दम पे रख देना है ताकि आपका आलू अच्छे से गल जाए और आपने साइड पे रख देने हैं अंडे बॉयल करने। मैं कर रही हूँ सात अदद अंडे बॉयल, क्योंकि हमारे घर में अंडे बहुत शौक से खाए जाते हैं। आप लोग के घर में जितने लोग हैं, जितने अफराद हैं, उनके हिसाब से आप एक एक अंडा ऐड कर सकते हैं। तो मिलते हैं पाँच मिनट के बाद। आलू भी हमारे बहुत ही अच्छे से गल चुके हैं और सालन भी हमारा ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। अब हमने क्या करना है, अंडे मैंने आपको कहा था बॉयल किया है मैंने, ये देखें इनको ऐसे हाफ कर लिया। अब हम इसको इसमें ऐड कर देंगे और हम इसमें साथ में ऐड करेंगे जी एक चम्मच गरम मसाला। सालन आपका तैयार हो चुका है। आप देख रहे हैं कितने मज़े का लग रहा है। और जी अंडे जो बॉयल एग होते हैं वो वेट लॉस में भी आपकी बहुत हेल्प करते हैं, मेरे ख्याल में तो बहुत ज़्यादा ही हेल्प करते हैं। अगर किसी को नहीं पसंद तो वो वाइट एग ले सकता है योक के बगैर। तो जी हमारे आलू मटर हो गए हैं तैयार। अब इसमें अब हम ऐड कर रहे हैं सब्ज़ धनिया।
और थोड़ा सा ऐड करेंगे ऑयल, एक चम्मच। सालन तैयार हो चुका है, बहुत ही मज़े का लग रहा है और आपके घर वालों को यकीनन पसंद आएगा अगर आपने मेरी वाली रेसिपी ट्राई की तो।